Hello guys, good afternoon. तो गाइस आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं अपना लेक्चर नंबर 16। इसमें हम आज टॉपिक जो कवर करने वाले हैं Computer Awareness का, यानी कंप्यूटर एप्लीकेशंस का। वायरस, वायरस क्या होता है, हमने कल कंप्यूटर सिक्योरिटी के बारे में पढ़ा था। हमने वहाँ पे पढ़ा था वेब बेस्ड अटैक्स कौन से कौन से होते हैं, यानी कि जो हमारे वेबसाइट पे हमारे जो अटैक होते हैं वो कौन से कौन से होते हैं। तो आज हम यहाँ पे कवर करेंगे कि सिस्टम बेस्ड अटैक क्या होते हैं, जो हमारे सिस्टम में अटैक्स होते हैं वो कौन से कौन से, जिसको हम वायरस कहते हैं कि हमारे सिस्टम में वायरस घुस गया है, ठीक है। और जिसे वायरस के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा गाइज, ठीक है। तो हमारी क्लासेस का रूटीन देख सकते हैं आप, किस तरह से हमारी क्लासेस की रूटीन है। तो आगे बढ़ते हैं डेली की रूटीन की तरफ। डेली की रूटीन है कोट, फिर लेसन, फिर एमसीक्यूज यहाँ पे डिस्कस होते हैं। तो देखते हैं आज की कोटेशन क्या है, बहुत ही खूबसूरत लिखी गई है यहाँ पे। कहते हैं कि कीप गोइंग, आप बस करते रहो भाई, जो भी चीज़ होने वाली है वो परफेक्ट टाइम पे होगी। इनकी आपकी जल्दी से कोई भी चीज़ नहीं होने वाली है, जो भी चीज़ होगी आपके परफेक्ट यानी कि टाइम पे होगी, ठीक है। तो ये भी कहा गया है, देखो ये हमारे उसमें कहा गया है कि तू कर्म कर, फल की चिंता मत कर, फल तेरे हाथ में नहीं है, ठीक है। भैया आपको तो अपना कर्म करना है, आपको तो अपना काम करना है, फल की चिंता तो ऊपर वाले पे छोड़ दो, ठीक है। यानी कि बस आप अपना काम करते जाओ, एवरीथिंग you need, जो भी तुम, जो भी चीज़ की आपको ज़रूरत है, ठीक है, वो आपके पास आएगा ही आएगा, लेकिन परफेक्ट टाइम पे आएगा। परफेक्ट टाइम कब आएगा? जब आप उसके लिए अच्छा हार्ड वर्क करोगे, ठीक है, अच्छी स्ट्रेटजी अपनाओगे, उस वक्त वो चीज़ आपके पास दौड़ी चली आएगी गाइस, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे। तो आज का टॉपिक कवर करने से पहले एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि Computer APPLICATION का हमने यहाँ पे क्या-क्या चीज़ कवर कर ली है वो देखिए। इंट्रोडक्शन ऑब्जेक्टिव हमने यहाँ पे कवर कर लिए है, बेसिक एप्लीकेशन और कंप्यूटर उसके कंपोनेंट्स ये भी कवर कर लिए हैं, ठीक है। ब्रिंगिंग कंप्यूटर टू लाइफ ये अभी कवर नहीं किया है, ठीक है, इसको देखेंगे बाद में, इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। उसके बाद फंडामेंटल जो है कंप्यूटर साइंसेज के वो भी हमने यहाँ पे कवर कर लिए है। हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर ये भी हमने कवर कर लिया है। इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस ये भी हमने कवर कर लिया है। M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, internet ये भी कवर कर लिया है। बचता है हमारे पास एम एस एक्सेस, ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, बाद में टाइम मिला तो, ठीक है। पीडीएफ जो है ये भी हमने कवर नहीं किया और ईमेल भी कवर नहीं की है, ठीक है जी। एक देखो ये एक ही सब टॉपिक है, इसके अंदर टॉपिक है, एक या दो क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे, तो इतना लेंथी टॉपिक लेके क्या करेंगे हम, ठीक है। लेकिन फिर भी टाइम बचने के बाद मैं आपको टॉपिक्स जो है ये कवर करा दूंगा गाइस, को छोड़ूंगा कुछ भी नहीं है यहाँ पे, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि जल्दी से जल्दी हमारा टॉपिक जो है मेन मेन टॉपिक जो है वो कवर हो जाए, उसके बाद टॉपिक बचेंगे वो हम कवर करेंगे। तो गाइस आज उसके बाद फिर है हमारे पास कंप्यूटर वायरस, ठीक है, ये हम आज डिस्कस करने वाले हैं और हम कल डिस्कस करेंगे। या आपने कहा था कि सर कल का बता दीजिएगा कि कल कौन सा टॉपिक हमें कवर करना है, तो कल हमें कवर करना है यहाँ पे लेटेस्ट एंटीवायरस के बारे में, ठीक है। लेटेस्ट एंटीवायरस क्या होता है उसके बारे में देखेंगे, कौन से कौन से एंटीवायरसेस हैं। उसके बाद अगला टॉपिक रहेगा हमारे पास टर्म्स और एब्रीविएशन जो है यूज इन हमारी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में यूज होती है।
वो करेंगे। उसके बाद हम अपना जो है अकाउंटेंसी का हमने जल्दी से स्टार्ट करना है, क्योंकि अकाउंटेंसी भी हमें कवर करनी है, उसमें कम से कम हमारे दो महीने लग जाएंगे, ठीक है। तो उसके बाद एमसीक्यूज मैं आपके लिए लेकर आता रहूंगा, जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता रहेगा गाइस, मुझे भी टाइम मैनेज करना पड़ता है। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ, सिस्टम बेस्ड अटैक। कल हमने पढ़ा था web based attacks. I hope कि आपने सिलेक्शन को अच्छे से एंजॉय किया होगा। तो देखते हैं सिस्टम बेस्ड अटैक होते क्या है। ये अटैक जो होते हैं, जो हमारे कंप्यूटर पे क्या होते हैं, होते हैं जो हमारे कंप्यूटर पर ही होते हैं या हमारे कंप्यूटर नेटवर्क पे होते हैं, ठीक है। कुछ सिस्टम बेस्ड अटैक होते हैं जो यहाँ पे हैं, जिसे हम वायरस कहते हैं, ठीक है। अब वायरसेस भी देखो अलग-अलग किस्म के होते हैं। वायरस होगा, ट्रोजन होगा, मालवेयर होगा, रैंसमवेयर होगा, अलग-अलग उन चीज़ों के बारे में यहाँ पे जानेंगे। तो कंप्यूटर वायरस क्या है? ये एक मैलिशियस सॉफ्ट, एक टाइप का मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। दैट जब इसको, जब ये एग्जीक्यूट होता है, ठीक है, अपनी तरफ से खुद ही रेप्लिकेट कर लेता है, ठीक है, बाय मॉडिफाइंग अदर कंप्यूटर, खुद से ही दूसरे कंप्यूटर प्रोग्राम को मॉडिफाई करना स्टार्ट कर देता है और अपने ही कोड यहाँ पे इंसर्ट करना स्टार्ट कर देता है। तो गाइस आपने अक्सर आपके फ़ोन में देखा होगा, जब कोई वायरस वगैरह आ जाता है तो एक फाइल बनी, ठीक है, उसको अगली और फाइल खुद से, मतलब वहाँ पे फाइल जो है मॉडिफाई होती रहती है, क्रिएट होती रहती है, ठीक है। जब ये रेप्लिकेशन सक्सीड कर जाती है तो जो अफेक्टेड एरिया जो होते हैं उनको इन्फेक्टेड कहा जाता है, ठीक है, विद अ कंप्यूटर वायरस। देते ना यार तेरे कंप्यूटर में वायरस है भाई, मैं इसमें अपना कार्ड नहीं लगाऊंगा, या तेरे कार्ड को अपने कंप्यूटर में नहीं लगाऊंगा, तेरे कार्ड में वायरस हो सकता है, तेरे पेन ड्राइव में वायरस हो सकता है, इसलिए मैं उसको अपने कंप्यूटर में नहीं लगाऊंगा, मेरे कंप्यूटर में वायरस आ जाएगा, ठीक है। बस ये वही वायरस है गाइस। ये वायरस क्या होता है, एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है, जब इसको एग्जीक्यूट होता है तो अपने तरफ से खुद से ये मॉडिफाई होता रहता है, हमारे कंप्यूटर प्रोग्राम में अपने ही कोड को इंसर्ट करता रहता है। जब ये इंसर्टेशन रेप्लिकेशन जो यहाँ पे सक्सीड हो जाती है, ठीक है, जो अफेक्टेड एरिया को हम कहते हैं कि अब हमारा ये इन्फेक्टेड एरिया है, ठीक है। अब वायरस जो होता है वो स्प्रेड हो सकता है कैसे, जब हम कोई ईमेल अटैचमेंट को ओपन करते हैं, ठीक है, क्लिक करते हैं किसी एग्जीक्यूटेबल फाइल पे, या कहीं हम विजिट कर देंगे अगर इन्फेक्टेड वेबसाइट पे, या हम इन्फेक्टेड वेबसाइट जो एडवर्टीजमेंट होती है उसको देखें, तो हमारे कंप्यूटर में क्या आ जाता है, वायरस आ जाता है। और ये हमारा जो इन्फेक्टेड रिमूवेबल स्टोरेज, जैसे हम जैसे जैसे मैंने आपको कहा ना यूएसबी ड्राइव होती है, ठीक है, जो यूएसबी ड्राइव होती है वगैरह, जो हमारी पेन ड्राइव वगैरह होती है, तो उनसे भी क्या होता है, अगर वो इन्फेक्टेड है, उसके अंदर वायरस है, उससे भी ये स्प्रेड हो सकता है। तो गाइस एक चीज़ बताएंगे आप, यूएसबी की फुल फॉर्म आप मुझे यहाँ पे बताएंगे, क्योंकि पीछे मैं पढ़ा चुका हूँ। आगे क्या है, जब ये वायरस, वंस अ वायरस, अभी इन वायरस जो है हमारे होस्ट को, ठीक है, जो सर्वर का होस्ट होता है उसको अगर इन्फेक्ट कर लेगा, ठीक है, इसमें इतनी कैपेसिटी हो जाती है कि ये हमारे जो सिस्टम जो होता है, कंप्यूटर का डेटा जो होता है, उसको करप्ट कर सकता है, उसको डिलीट कर सकता है, ठीक है। और ये हमारे ईमेल प्रोग्राम को यूटिलाइज कर सकता है, जिससे कि ये वायरस जो होता है दूसरे कंप्यूटर सिस्टम में भी क्या कर सकता है, वायरस को स्प्रेड कर सकता है, ठीक है। जो वर्स्ट केस सिनेरियो में क्या होता है, इट कैन ये हमारा सब कुछ भी, यानी कि इवन कि ये आपके हार्ड डिस्क को भी, आपकी हार्ड डिस्क में सब कुछ डिलीट कर सकता है, इतना खतरनाक होता है ये वायरस, ठीक है। तो पर्पस जो होता है इसका क्या होता है कि हमारे ऑपरेशन जो है हमारे कंप्यूटर प्रोग्राम के, उनको डिसरप्ट करना, ठीक है। जैसे कि क्या होगा, राइपर, ठीक है, ये कुछ एग्जांपल है, राइपर, स्टकनेक्स्ट, पेटिया, WannaCry, code red, Melissa, Sasser, Zeus, Mydoom, CryptoLocker, flashback, ये कुछ एग्जांपल्स हैं वायरसेस की, ठीक है। इस तरह के कुछ वायरसेस यहाँ पे होते हैं। गाइस पूछा जाएगा आपको, एग्जांपल पूछी जाएगी, बताइए भाई ये आपको कुछ दी, इनमें से कुछ एग्जांपल दी होंगी। हाँ भाई, इनमें से क्या है, इनमें से वायरस कौन सा है, इनमें से वायरस है following, which of the following are viruses, ठीक है, which of the following are malware, which of the following are adware, which of the following are ये रैंसमवेयर। तो क्या याद रखना है कि ये जो मैंने यहाँ पे दी है, ठीक है, इनको मैंने हाईलाइट भी किया हुआ है, तो इनके बारे में आप याद रख सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे, कंप्यूटर वॉर्म। फिर कंप्यूटर वॉर्म क्या होता है, तो कंप्यूटर वॉर्म एक मैलिशियस सेल्फ रेप्लिकेटिव, खुद से रेप्लिकेट होने वाला सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है, ठीक है। मालवेयर जिसे हम, ये मालवेयर है जो हमारे सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर प्रोग्राम के फंक्शन को क्या करता है, अफेक्ट करता है, उन पर असर डालता है। Before wide separate use of network, हमारा जो नेटवर्क का वाइड सेपरेट यूज है, उससे पहले जो कंप्यूटर वॉर्म जो होते हैं वो इन्फेक्टेड स्टोरेज मीडिया के जरिए भी स्प्रेड हो सकते हैं। जैसे कि फ्लॉपी डिस्केट जो होती है, हमारी फ्लॉपी डिस्क जो होती है, ठीक है, विच व्हेन जब हम उसको अपने सिस्टम में डालते हैं, वो हमारे स्टोरेज डिवाइसेस को जो हमारे उस सिस्टम के साथ, यानी कि कोई सिस्टम, ठीक है, फ्लॉपी डिस्क जो है अगर वो विक्टिम है, यानी कि अगर वो इन्फेक्टेड है, अगर उसको हम अपने स्टोरेज डिवाइस से कनेक्ट करेंगे तो हमारे स्टोरेज डिवाइस को भी वो इन्फेक्ट कर देगी। जैसे कि यूएसबी ड्राइव जो है ये भी क्या है, कॉमन वेक्टर है कंप्यूटर वॉर्म्स की। गाइस समझ गए आप, कंप्यूटर वॉर्म भी क्या है, एक malicious self replicative software program है। क्या है ये, लेकिन ये सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है, ठीक है, वायरस नहीं है, ये सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है, ठीक है, जो हमारे सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर को क्या करता है, उनको अफेक्ट करता है, ठीक है। अब देखते हैं कि वॉर्म्स और वायरसेस के बीच में क्या अंतर है। कंप्यूटर वॉर्म जो होते हैं ये सेल्फ रेप्लिकेटिंग प्रोग्राम होते हैं, ठीक है, जो स्प्रेड होते हैं, हमारी कोई भी इसमें ह्यूमन इंटरवेंशन की ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ एक बार वो स्टार्ट हो जाएं फिर वो खुद से आगे रेप्लिकेट होते रहते हैं, इनके सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, इसे हम कहते हैं वॉर्म। अब हम इंट कंट्रास्ट में अगर हम वायरसेस को देखें, वायरसेस भी सेल्फ रेप्लिकेटिंग हैं, वायरसेस भी सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, यहाँ पे कामा नहीं है, वायरसेस भी सेल्फ रेप्लिकेटिंग प्रोग्राम हैं, लेकिन आमतौर पर इन्हें कुछ एक्शन की ज़रूरत होती है जो यूज़र का एक्शन होता है, जिससे कि वो इनएडवर्टेंटली स्प्रेड करते हैं दूसरे प्रोग्राम के सिस्टम में। तो वैसे सिंपल सा डिफरेंस है इन दोनों के बीच में, ठीक है। दोनों क्या है, सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, लेकिन अगर कंप्यूटर वॉर्म जो है एक बार स्टार्ट हो गया तो उसमें उसको बाद में ह्यूमन इंटरवेंशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर हम वायरसेस में क्या है, अगर वायरसेस भी सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, लेकिन इसको अक्सर हमारे कुछ एक्शंस के लिए इसको यूजर की ज़रूरत पड़, पड़ सकती है। तो बढ़ते हैं आगे। आगे है हमारा ट्रोजन हाउस। ट्रोजन हाउस क्या है? ट्रोजन हाउस बोलो या ट्रोजन बोलो, ये भी एक मालवेयर है, ठीक है, जो मिसलीड करता है user of its true intent, ठीक है, जो यूजर जो होता है उसको मिसलीड करता है। अब ट्रोजन हैं क्या, जनरली स्प्रेड होते हैं किससे? By some form of social engineering. जो सोशल इंजीनियरिंग होती है उसकी कुछ तरह से ये क्या होते हैं, स्प्रेड होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल देखते हैं क्या है, जब एक यूजर को डूप बनाया जाता है into executing into email attachment, अब उसको कोई ईमेल अटैचमेंट भेजी जाती है, ठीक है। डूप क्या होता है, किसी को भोला बनाना, भोला वगैरह जो बंदा होता है, उसी तरह यूजर को जब इस तरह किया जाता है उसको कोई ईमेल अटैचमेंट भेजी जाती है, डिस्गाइज किया जाता है to appear not suspicious. Example जैसे कि routine form to be filled in, कहा उसको भेजा जाएगा, कोई ऐसी ईमेल भेजी जाएगी, हाँ भाई आपको क्या करना है, इस, इस फॉर्म को फिल करना है, और बाई क्लिकिंग या कुछ फेक एडवर्टाइजमेंट दी जाएंगी, उस पर क्लिक करना है, जो Social Media पे होती हैं या कहीं पे भी होती हैं, उनको अगर, उनको अगर फेक एडवर्टाइजमेंट को क्लिक कर दिया गया तो ट्रोजन जो होता है ये भी एक मालवेयर होता है, एक किस्म का वायरस ही होता है ये भी, ठीक है, मालवेयर ही होता है। तो ट्रोजन जो होती है अटैकर को क्या कर सकता है, अटैकर जो है यहाँ पे हमारे यूजर्स को एक्सेस, यूजर को क्या कर सकता है, एक्सेस कर सकता है, उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन ले सकता है, बैंकिंग इंफॉर्मेशन ले सकता है, पासवर्ड या पर्सनल आइडेंटिटी भी ले सकता है। तो वैसे देखिए अक्सर क्या होता है, आपके कोई ईमेल आ गई, कोई मैसेज आ गया, हाँ भाई ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे आप क्या करो, यहाँ पे आप क्या करो कि आप अपनी ईमेल आईडी डाल दो, ठीक है, अब यहाँ पे आप इस पे क्लिक करो, आपको इतने पैसे मिलेंगे, ठीक है, लोगों को डूब बनाया जाता है यहाँ पे। आगे देखते हैं इसमें क्या है। अब ये क्या कर सकता है, ट्रोजन हाउस जो है ये यूजर की फाइल को भी डिलीट कर सकता है या दूसरी डिवाइसेस को जो भी हमारे नेटवर्क से कनेक्टेड हैं उनको भी इन्फेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो रैंसमवेयर अटैक जो होते हैं अक्सर होते हैं कब, out using a trojan after it is activated. Ransomware attack जो होते हैं ये भी अक्सर होते हैं कब, जब ट्रोजन जो होता है यूजिंग अ ट्रोजन, ट्रोजन को यूज करके आफ्टर जब ये एक्टिवेट हो जाता है, जब ट्रोजन एक्टिवेट हो जाता है ये बहुत सारे अटैक कर सकता है हमारे होस्ट पे, जैसे कि फ्रॉम इरिटेटिंग, हमारे यूजर को इरिटेट कर सकता है, जैसे कि उस, उसके कुछ, कुछ विंडोज के ऊपर कुछ पॉपअप होगा, ठीक है, या हमारे जो डेस्कटॉप है उसको चेंज कर देगा, या जो हमारा होस्ट है उसको डिलीट कर देगा, डैमेज कर देगा, हमारे जो फाइल्स हैं उनको डिलीट कर देगा, हमारे डेटा को चोरी कर देगा, या इसको एक्टिवेट करेगा, या जो बाकी जो है यहाँ पे बाकी मालवेयर उनको स्प्रेड करेगा, जैसे कुछ वायरसेस जो हैं उनको यहाँ पे क्या करेगा, हमारे सिस्टम में क्या करेगा, स्प्रेड करेगा, यानी कि हमारे कंप्यूटर के अंदर ही सबके सिस्टम खराब करेगा। ट्रोजन को आ, क्या कहा जाता है, आल्सो नोन टू क्रिएट, इनको ये बैकडोर भी यहाँ पे क्रिएट करते हैं, यानी कि दूसरों को भी यहाँ पर लाते हैं, ठीक है, बैकडोर्स को भी यहाँ पर लेकर आते हैं। To give malicious user to the system, जो मैलिशियस यूजर्स होते हैं उनको एक्सेस देता है कि हमारे सिस्टम में एंट्री कर सकते हैं। जैसे कि कंप्यूटर वायरस की तरह नहीं है, कंप्यूटर वायरसेस और वॉर्म की तरह नहीं है। ट्रोजन जो है generally do not attempt to inject themselves, ठीक है, वो अपने आप को क्या कर सकता है, अपने आप को अटेम्प्ट इंजेक्ट करने की कोशिश नहीं करता है इनटू अदर्स फाइल्स, ठीक है, और अदरवाइज प्रोपागेट देमसेल्व्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है मालवेयर है। तो मालवेयर क्या चीज़ है? मालवेयर शॉर्ट फॉर देखेंगे तो मैलिशियस सॉफ्टवेयर है। ये भी ये एक सॉफ्टवेयर है जिससे हमारे कंप्यूटर ऑपरेशन को डिसरप्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। गैदर हमारी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जो होता है, या कुछ हमारी प्राइवेट कंप्यूटर सिस्टम की जो प्राइवेट कंप्यूटर सिस्टम होता है उसको, उसकी इंफॉर्मेशन को गैन करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। It can appear in the form of executable code, script, active content या अदर सॉफ्टवेयर। या हमारे कैसे अपीयर होगा हमारे सामने, ये कुछ एग्जीक्यूटेबल कोड होंगे या कोई स्क्रिप्ट कोड होगा या कोई स्क्रिप्ट होगी या एक्टिव कंटेंट हमारे पास आ जाएगा या कोई सॉफ्टवेयर आ जाएगा, उसको जैसे ही हमने डाउनलोड किया, उसे देखा, उसे हमने विजिट किया तो हमारे कंप्यूटर के अंदर जो है मालवेयर आ जाएगा। तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं रैंसमवेयर के बारे में। रैंसमवेयर क्या है? तो रैंसमवेयर जो है ये भी एक टाइप का मालवेयर प्रोग्राम है, ठीक है, जो इन्फेक्ट करता है और हमारे सिस्टम को कंट्रोल करता है, ठीक है। अब ये क्या करता है, ये हमारे कंप्यूटर को इन्फेक्ट करता है with the intention to extorting money. देखो रैंसमवेयर क्या होता है, रैंसमवेयर क्या होता है, कोई हमारे कंप्यूटर के सिस्टम में क्या कर देगा, क्या करेगा कि कुछ ऐसी प्रॉब्लम डाल देगा, इन्फेक्ट कर देगा, फिर बाद में बोलेगा, बाद में क्या बोलेगा, भाई मुझे इतने पैसे चाहिए, नहीं तो मैं तेरे सिस्टम को क्या क्रैश कर दूंगा, नहीं तो मैं तेरे सिस्टम को बेच दूंगा, नहीं तो मैं तेरे डेटा को बेच दूंगा, इसे ब्रीच कर दूंगा, ठीक है। तो उससे फिरौती कहते हैं, उससे फिरौती की मांग करता है, ठीक है, वो होता है रैंसमवेयर, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, अब है स्पाईवेयर। तो स्पाईवेयर क्या होता है? स्पाईवेयर एक अनवांटेड सॉफ्टवेयर होता है, इसे कोई चाहता नहीं है सॉफ्टवेयर को, ठीक है, जो इन्फिल्ट्रेट करता है आपके कंप्यूटिंग डिवाइस को, आपके इंटरनेट यूसेज डेटा को चोरता है और सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को भी चोरता है। स्पाईवेयर समझेगा, हमारे इंटरनेट यूजेज को जो डेटा है उसको चोरता है और सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को भी स्टील करता है। स्पाईवेयर जो है उसको क्लासीफाई किया जाता है टाइप ऑफ मालवेयर, ठीक है। स्पाईवेयर को एज टाइप ऑफ मालवेयर भी क्लासीफाई किया जाता है। इसको डिजाइन किया गया है किसके लिए, Gain access or to damage your computer, आपके कंप्यूटर में एक्सेस को गेन करने के लिए या आपके कंप्यूटर को डैमेज करने के लिए अक्सर इससे इसका हमें कोई नॉलेज नहीं होता है और ये हमारे कंप्यूटर में आ जाता है। जैसे कि वायरसेस होते हैं, जस्ट लाइक वायरसेस की तरह स्पाईवेयर जो होते हैं इनको भी इंस्टॉल किया जा सकता है। जब कोई आप ईमेल अटैचमेंट खोलते हो या कोई जिसमें क्या होता है मलिशियस सॉफ्टवेयर होता है या कुछ थ्रू कुकीज़ के जरिए, ठीक है, कुकीज़ के जरिए भी आपके पास ये स्पाईवेयर आ सकता है, ठीक है, जिसका आपको पता भी नहीं चलेगा। It can also be installed when you install another program that has a spyware installer attached to it, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, ये इट कैन, ये तब भी इंस्टॉल हो सकता है जब आप किसी दूसरे प्रोग्राम को क्या करते हो, इंस्टॉल करते हो, जिसके साथ ही स्पाईवेयर इंस्टॉलर भी अगर क्या होता है अटैच होता है, उससे भी आपका जो एक्सेस है, आपका जो डेटा जो है वो भी ब्रीच हो सकता है, ठीक है, और आपका इंटरनेट डेटा भी वो यूज कर सकता है। उसके बाद एडवेयर, एडवेयर क्या है, एडवेयर बोलो या एडवर्टाइजमेंट सपोर्टेड सॉफ्टवेयर बोल सकते हैं इसको, ठीक है। एडवेयर क्या है, एडवर्टाइजिंग सॉफ्ट सपोर्टेड सॉफ्टवेयर है। अब ये क्या है, एक सॉफ्टवेयर है जो रेवेन्यू जनरेट करता है इसके डेवलपर के लिए। कैसे, ऑटोमेटिकली ये क्या कर, करता है, ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट जनरेट करता है, कहाँ पे, यूजर के इंटरफेस पे, ठीक है। जैसे हम अगर हम कोई पॉपअप देख रहे हैं, आप, आपने देखा होगा कि जब भी आप कोई, आप कोई स्क्रीन देखते हैं तो वहाँ पे आपको किसी एडवर्टीजमेंट का पॉपअप आ जाता है, उसे आप घड़ी घड़ी हटा, हटाते रहते हैं, फिर से आता रहता है। तो गाइस वो होता है कि ऑटोमेटिकली जनरेटिंग, देखो क्या होता है एडवर्टीजमेंट क्या होता है, वो, वो उनको क्लिक का पे करती है, ठीक है, पर क्लिक, कॉस्ट पर क्लिक होती है, जितनी बार क्लिक किया जाता है उतना उनको कॉस्ट मिलती है। तो गाइस वही होता है एडवर्टीजमेंट का सपोर्टेड सॉफ्टवेयर, जिससे को ऑटोमेटिकली जनरेटिंग ऑनलाइन का एडवर्टीजमेंट होता है ये, ठीक है। हमारे यूजर के इंटरफेस पे अक्सर हमारे फोन पे भी आ जाती है, ठीक है। कुछ अनवांटेड कुछ ऐसी होती है इनको हम चाहते ही नहीं है, फिर भी वो आ जाती है हमारे उस पर। उससे क्या होता है, उनका रेवेन्यू जनरेट होता है हमारे। अब एक इंटरफेस होता है स्क्रीन पे जो हम देखते हैं कि जब भी हम कोई इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, ठीक है, कोई भी इंस्टॉलेशन करते हैं, उस वक्त हमारे सामने ये आ जाता है, ठीक है गाइस। तो अब क्या है, अब जो सॉफ्टवेयर जो है ये जनरेट हो, जनरेट होता है टू टाइप ऑफ रेवेन्यूज में, ठीक है। सॉफ्टवेयर जो होता है दो टाइप में रेवेन्यू को जनरेट करता है, ठीक है। वन, एक क्या होता है, one is for the display of the advertisement and another on a, एक होता है एडवर्टीजमेंट पे डिस्प्ले होना, ठीक है। दूसरा मैंने कहा आपको पे पर क्लिक बेसिस, उनको क्लिक के बेसिस पे पैसे मिलते हैं। If the user click on the advertisement, अगर यूजर एडवर्टीजमेंट पे क्लिक करता है तो उनको पैसे मिलते हैं। अब सॉफ्टवेयर जो होता है, the software may implement advertisement in a variety of ways. अब सॉफ्टवेयर जो है ये इंप्लीमेंट कर सकता है एडवर्टीजमेंट को बहुत सारे तरीके से, जैसे कि स्टैटिक बॉक्स डिस्प्ले करेगा या बैनर डिस्प्ले। आपने देखा होगा जब भी आ, मतलब कि आप कोई वीडियो वगैरह देखते हैं, देखो वहाँ पे नीचे से बैनर इस तरह का बना हुआ जाता है और यहाँ पे क्रॉस का निशान होता है, इस तरह का कोई इंटरफेस आ जाता है आपकी स्क्रीन पे।
ठीक है, वो भी होता है। उसके बाद फुल स्क्रीन आ जाता है, कभी-कभी कोई वीडियो आ जाती है, कोई पॉपअप ऐड आ जाती है, या कोई दूसरी फॉर्म में आपको एडवर्टीजमेंट दिखने लगती है। आई होप कि गाइस आप एडवेयर को समझ गए होंगे कि एडवेयर क्या होता है। तो देखते हैं आगे, फिर हमारे पास की ब्लॉगर, की लॉगर क्या होता है। की लॉगर एक टाइप का, ये भी एक टाइप का मालवेयर है, ठीक है, जो हमारे की स्ट्रोक होते हैं हमारे कंप्यूटर के, उनको सबको स्टोर करता है। जितना भी हमारा पर्सनल इन्फॉर्मेशन होता है, जैसे कि हमारा user name, password, credit card number, personal document, जैसे कि ईमेल एंड रिपोर्ट, उन सबको की लॉगर जो है, की स्ट्रोक जितने भी कंप्यूटर के होते हैं उनको अपने अंदर स्टोर करता है, ठीक है। ये टाइप का मालवेयर होता है। आगे देखते हैं फिर फिशिंग। तो फिशिंग क्या होता है? फिशिंग एक फ्रॉडुलेंट अटैम्प्ट होती है, किसके लिए? जिससे कि हमारे क्रेडेंशियल, जिससे कि हमारे user name, password, credit card detail को क्या कर सकते हैं, एक्सेस करने की कोशिश की जाती है। कैसे? By disguising oneself as a trustworthy entity in electronic communication. तो कोई देखो, कोई इंसान आपकी लाइफ में ऐसा जाएगा, बोलेगा भाई मैं एक ट्रस्टवर्दी बंदा हूँ, या हम किसी को ट्रस्टवर्दी बंदा मानते हैं, ठीक है, तो हमें धोखा देके तो हमारा सब कुछ user name, password, credit card सब कुछ ले जाता है। उसके बाद typically carried out by email spoofing और इंस्टेंट मैसेजिंग, ठीक है, आपको इंस्टेंट मैसेजिंग वगैरह आती रहती है। ये ऑफन अक्सर डायरेक्ट करता है यूजर को कि वो अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे, कहाँ पे? फेक वेबसाइट पे, ठीक है, जो मैच करती है look and feel of the legitimate site. मतलब ऐसे लगती है कि भाई ये लीगल साइट होगी, हम वहाँ पे अपनी, अपनी डिटेल्स डालते रहते हैं। तो गाइस ऐसे अपनी डिटेल मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करूंगा, ऐसे अपनी डिटेल किसी को ना दें, ठीक है। वन टाइम ओटीपी जो आपके फ़ोन पे आता है वो किसी को ना दें। और एक चीज़, कोई फेक कॉल आती है उसे अटेंड ना कीजिए, उसे अपनी, उसे अपनी डिटेल मत दीजिए। नहीं तो ऐसे भी क्या होता है कि आपको लॉटरी का झांसा दिया जाता है, भैया आपके नाम पे इतनी लॉटरी लगी है, इतने पैसे आपके नाम पे आ जाए हैं, इस अकाउंट पे इतने पैसे भेज दीजिए या अपना अकाउंट डिटेल बता दीजिए। तो गाइज अपना अकाउंट डिटेल किसी को मत दीजिए, अपना यूजर नेम पासवर्ड किसी को मत दीजिए, किसी भी साइट पर उसको शेयर मत कीजिए गाइज। तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं स्पूफिंग क्या होता है। स्पूफिंग क्या होता है? स्पूफिंग अटैक एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें क्या होता है, एक पर्सन या प्रोग्राम जो होता है सक्सेसफुली रिप्रेजेंट करता है अपने आप को एज एन अदर, ठीक है, अपने आप को किसी और आदमी बन के क्या कर सकता है, वहां पे वो प्रोग्राम को क्या कर सकता है, चला सकता है by falsifying data and thereby gaining an illegitimate advantage, ठीक है। एक बार फिर समझाता हूँ स्पूफिंग क्या होता है, स्पूफिंग अटैक क्या होता है। एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें एक पर्सन या प्रोग्राम जो होता है सक्सेसफुली रिप्रेजेंट करता है अपने आप को दूसरा आदमी बन के रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, जिससे कि वो डेटा को इलेजिटिमेट एडवांटेज उस डेटा की उठा सकता है। बढ़ते हैं आगे, फिर है हमारा फार्मिंग, ठीक है, फार्मिंग ही बोलेंगे, ये वाला फार्मिंग नहीं गाइस, यहाँ पे हमें इस फार्मिंग कुछ नहीं करना है, खेतीबाड़ी कुछ नहीं करना है, ठीक है, Computer APPLICATION में खेतीबाड़ी का कोई काम नहीं है। बढ़ते हैं अपने फार्मिंग की तरफ। फार्मिंग क्या होता है? फार्मिंग एक साइबर अटैक होता है, ठीक है, जिसकी क्या इंटेंडेड होती है, जिसकी क्या अब चाहत होती है कि क्या करना चाहता है वो, क्या करता है ये हमारे जो वेबसाइट की ट्रैफिक जो होता है उसको दूसरी फेक साइट पे ले जाता है, ठीक है। सिंपल जो है फार्मिंग का क्या फंडा होता है कि ये जो हमारी, हमारी वेबसाइट की, मैंने कल भी कहा था कि वेबसाइट की ट्रैफिक होती है, ये ट्रैफिक नहीं जो ट्रैफिक जाम हमारे सड़कों पे लगता है बल्कि वो ट्रैफिक नहीं, जो लोग हमारी वेबसाइट पे आते हैं उसे हम ट्रैफिक कहते हैं। याद रखिएगा गाइस, जो लोग, जैसे हम किसी की वेबसाइट खोलते हैं तो हम उस वेबसाइट की ट्रैफिक हैं, हम उस वेबसाइट की ट्रैफिक हैं, समझेगा ट्रैफिक क्या होता है। हाँ, अब ये फार्मिंग क्या करता है, साइबर अटैक होता है। इसमें क्या होता है कि जो भी हमारी वेबसाइट की ट्रैफिक जो है उसे दूसरी फेक साइट पे क्या कर सकते हैं, उसे रिडायरेक्ट कर लेते हैं। फार्मिंग कंडक्ट हो सकती है या हमारे होस्ट को चेंज करके, होस्ट फाइल को चेंज करके, ठीक है, विक्टिम के कंप्यूटर पे, विक्टिम कंप्यूटर क्या होगा, जिसके कंप्यूटर पे ये सब हो रहा है, ठीक है, और by exploitation of a vulnerability in the DNS service server software. तो अब आप मुझे जो डीएनएस सर्वर सॉफ्टवेयर का जो वल्नरेबिलिटी जो है उसको भी अगर क्या किया जाए, उसको भी अगर एक्सप्लॉइट किया जाए तो वहां से भी हम इसको कर सकते हैं। अब आप मुझे बताएंगे कि डीएनएस की फुल फॉर्म क्या होती है। डीएनएस की फुल फॉर्म मैंने आपको कल बताई थी, परसों भी बताई थी, चलो नहीं याद होती है तो डोमेन नेम सिस्टम होता है। क्या होता है गाइस, डोमेन नेम सिस्टम होता है। तो डोमेन नेम, डोमेन नेम कुछ होते हैं, डोमेन के नाम बताइएगा मुझे, ठीक है, कौन से कौन से नाम होते हैं। तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं। डीएनएस सर्वर जो होते हैं ये कंप्यूटर्स और कंप्यूटर के रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, जिससे कि हमारे इंटरनेट का जो नाम होता है उसको रिजॉल्व करने के लिए, ठीक है। आगे यूजिंग ऑफ ऑनलाइन, जो ऑनलाइन बैंकिंग के यूजर जो होते हैं या ई कॉमर्स वेबसाइट्स के जो यूजर जो होते हैं, ठीक, ठीक है, सबसे ज्यादा ये अटैक उन्हीं लोगों पे होता है, ठीक है। तो गाइस बढ़ते हैं आगे, देखते हैं क्वेश्चंस को। यहीं पे हमारा ये टॉपिक खत्म होता है। कल हम एंटीवायरस के बारे में पढ़ेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट एंटीवायरस जो हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट टर्म्स के बारे में पढ़ेंगे एंटीवायरस के बारे में। तो कुछ क्वेश्चन के आंसर दीजिएगा गाइस। ये पहला क्वेश्चन है, कहता है कि which of the following is the type of program that either pretends to have, इनमें से कौन सा प्रोग्राम है जो क्या कर सकता है, जो अक्सर, जो अक्सर प्रिटेंड करता है, क्या pretend to have are is described to as a having, बोलता है उसके पास है या वो रखता है क्या, set of useful desirable feature, उसके पास कुछ यूजफुल डिजायरेबल फीचर हैं, but actually contains damaging code, लेकिन उसके पास क्या होता है, डैमेजिंग कोड्स होते हैं। मैंने पहले कहा कि वो चीज़ क्या है, ट्रोजन्स है, वायरसेस हैं, वर्म है या एडवेयर है। तो गाइस एडवेयर तो बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि इसमें एडवर्टीजमेंट होती है, ठीक है। तो आपको बस इस तरह से अपने ऑप्शन को क्लिक करते जाना है। तो देखते हैं इसका आंसर क्या है। इसका आंसर COMMENT BOX में दीजिए। फिर इसका आंसर देखिएगा है गाइस, इसका आंसर हमारे पास ऑप्शन नंबर ए यानी कि ट्रोजन हाउसेज, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा, आपको ईमेल अटैचमेंट आएगी, वहां पे उनकी टैक्टिक होती है कुछ इस तरह की, लोगों को ठगने की, लोगों को, लोगों से हैंठने की कुछ, ठीक है, लोगों के सिस्टम को करप्ट करने की, उनसे उनका डेटा चोरी करने की, ठीक है। तो इसका आंसर है हमारे पास सोचना, आप इसको पढ़ सकते हैं, स्लाइड को यहाँ पे पॉज करके देखते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, which of the following is a type of software that has self replicating software that causes damage to the files and system. अब इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर जो है कि जो क्या करता है, जो सेल्फ रेप्लिकेटिंग सॉफ्टवेयर होता है, और हमारे सिस्टम और फ़ाइल को डैमेज करता है? वायरसेस, ट्रोजन हॉर्सेस, बॉट्स या वॉर्म्स। ठीक है, देखो पहला ऑप्शन यहाँ पे आप बॉट्स कट कर सकते हैं। बचते हैं तीन ऑप्शन, तो इन तीन ऑप्शन में आपको क्लिक करना है, कौन सा ऑप्शन होगा। तो बढ़ते हैं आगे, जिसका आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर डी, वॉर्म जो होता है, वॉर्म ही एक ऐसा किस्म का क्या होता है, देखिए क्वेश्चन क्या बोलता है, वॉर्म ही एक सेल्फ रेप्लिकेटिंग होता है जो हमारे फाइल्स को, सिस्टम को क्या कर सकता है, क्या कर सकता है, डैमेज कर सकता है। वायरसेस भी कर सकता है, लेकिन वायरसेस के लिए क्या होना चाहिए, उसके लिए यूजर, यूजर का होना जरूरी होता है। तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है। ठीक है, अब यहाँ पे which of the following is a program capable of continually replicating, ठीक है, with little or no user intervention. तो गाइस क्या कहते हैं, तीसरा क्वेश्चन है कि जो भी कंटिन्यूसली रेप्लिकेट करता रहता है, बढ़ता रहता है, लेकिन उसमें यूजर की कोई भी इंटरवेंशन नहीं होती है। तो आपके पास ऑप्शन है वायरसेस, ट्रोजन हॉर्सेस, रूट किट या वॉर्म्स। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे, इसका आंसर देखते हैं क्या है हमारे पास। ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हमारा वायरसेस है। ठीक है, जिसको भी कभी-कभी यूजर की जरूरत पड़ती है, कम पड़ती है, लेकिन ठीक है, टिपिकली एक पीस ऑफ कोड जो होता है काज करता है आपके डैमेज को, आपके कंप्यूटर का, कंप्यूटर को डैमेज कर सकता है, आपके जो, जो फाइल्स हैं उनको डिलीट कर देता है, उनको करप्ट कर देता है। तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर फोर क्या है हमारा। कहता है कि which of the following is a software that once installed on your computer, इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर है जो एक बार आपके कंप्यूटर पे इंस्टॉल हो गया तो आपके इंटरनेट ब्राउजिंग हैबिट को वो ट्रैक करता रहता है और आपको पॉपअप्स जो है जिसमें एडवर्टीजमेंट होती हैं, ठीक है, आपको भेजता रहता है, ठीक है, उन साइट के रिलेटेड जहां पे आपने विजिट किया है। तो उसे हम कहते हैं गाइस कौन सा होता है वो, वो होता है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एडवेयर। मैंने पहले कहा था वो किस लिए आता है कि उनको ज्यादा रेवेन्यू जनरेट हो, ठीक है, वो उन्हें कहते हैं एडवेयर, यानी कि एडवर्टीजिंग, एडवर्टाइजिंग सपोर्टेड सॉफ्टवेयर। ठीक है, तो गाइज ये आप यहाँ पे जो लिखा है इसको पढ़ सकते हैं, वीडियो को पॉज करके। बढ़ते हैं आगे हम क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारे पास कि which of the following, which of the, which is the, what is the software called that is design to exploit a computer user. अब वो कौन सा सॉफ्टवेयर है जिसको डिजाइन किया गया है वो कंप्यूटर के यूजर को एक्सप्लॉइट करे, ठीक है, and is a broad term, और ये एक ब्रॉड टर्म है जो हमारे कंप्यूटर वायरसेस को कवर करती है, वॉर्म्स, ट्रोजन, एडवेयर वगैरह को कवर करती है। तो गाइस इसका आंसर, इसके ऑप्शन आपके पास बैकडोर, की लॉगर, मालवेयर, बॉट्स। तो गाइस इसका सिंपल आंसर है आपके पास ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मालवेयर। ठीक है, वायरसेस, वॉर्म, ट्रोजन, एडवेयर, ये सब क्या है, ये मालवेयर होते हैं। तो गाइस मालवेयर के बारे में थोड़ा जान लीजिए क्या होता है एक बार। मालवेयर जो होता है शॉर्ट फॉर मैलिशियस सॉफ्टवेयर होते हैं ये सारे, ठीक है, मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है। मालवेयर एक ब्रॉड टर्म है जो इनकम्पेस करती है हमारे कंप्यूटर वायरसेस को, वॉर्म, ट्रोजन हॉर्सेस, ये सब क्या होते हैं, मालवेयर कहते हैं। तो मालवेयर को डिजाइन किया जाता है कि वो हमारे नॉर्मल कंप्यूटर ऑपरेशन को इंटरफेयर कर देता है, ठीक है। यूजुअली हैकर्स को एक मौका देता है कि हमारे आपके कंप्यूटर के एक्सेस को क्या कर सकें, हैक कर सकें, ठीक है, और उससे कुछ आपकी सेंसिटिव जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है उसको हैंड सकें, ठीक है, उसको ले सकें। तो गाइस जैसे कुछ हमारे कुछ फाइव क्वेश्चन और उन क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन मैं आपको बताई। तो गाइस वीडियो को यहाँ पे खत्म करते हैं। कुछ वीडियो से कुछ सीखा है तो आप लेक्चर को जरूर लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा किस तरह की वीडियो आपको लगी, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड के साथ ताकि वो भी इस, इस वीडियो को देख सकें, इसका फायदा उठा सकें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, Jupiter Classes के नाम से चैनल है, और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। गाइस कल आपकी क्लास होने वाली है एंटीवायरस पे, एक बार फिर से बता दूंगा, एंटीवायरस पे कल आपकी क्लास होगी एक बजे और सुबह कल दस बजे आपकी क्लास होने वाली है, उसमें हम डिस्कस करने वाले हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। तो गाइस वीडियो को यहाँ पे खत्म करते हैं। God bless you all.